पंजाब को चालू खरीफ सत्र में कपास उत्पादन करीब आठ लाख गांठ तक होने की संभावना है। कम रकबा और बारिश के कारण फसल को हुए नुकसान के कारण उत्पादन प्रभावित हुआ है। पिंक बॉल वर्म कीट के हमले के कारण पिछले 2021-22 सत्र में कपास का उत्पादन घटकर छह लाख पैंतालीस हजार गांठ रह गया था, जबकि इससे पिछले वर्ष में 10 लाख से अधिक गांठों का उत्पादन हुआ था। चालू सत्र में उत्पादन 2018-19 की तुलना में लगभग 35 प्रतिशत कम होने का अनुमान लगाया गया है। कपास के कम रकबे के साथ ही बारिश से भी फसल को नुकसान हुआ है। इसके अलावा सफेद मक्खी कीट के हमले से भी उत्पादन प्रभावित होने की आशंका जताई जा रही है। खरीफ बुआई के मौसम में बठिंडा, मुक्तसर, मानसा, फाजिल्का, संगरूर, मोगा और फरीदकोट के कपास क्षेत्रों में चार लाख हेक्टेयर के लक्ष्य के मुकाबले केवल दो लाख अड़तालीस हजार हेक्टेयर में कपास की फिलहाल खेती हुई है। ऐसे में माना जा रहा है कि इस बार पंजाब में उत्पादन कपास का कम हो सकता है। Bureau report, market times TV.